हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Doon Tastes में। आज की रेसिपी होने वाली है Fish fry, जो कि ये घर के देसी मसालों से मैंने इसको फ्राई किया है। तो चलिए शुरू करते हैं Fish fry. तो सबसे पहले आप मैंने साबुत धनिया लिया है, ये काली मिर्च, ये ज़ीरा और कुछ लौंगे और ये साबुत लाल मिर्च, इन सबको मैंने एक पैन में डाला है और डाल के इसको अच्छे से रोस्ट करना है। जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे तब तक आप इसको रोस्ट करते रहिएगा। जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा तब आपको एक मिक्सी के जार में इसको ठंडा करके डालना है और फिर इसका एक सूखा पाउडर बनाना है। तो जब ये सूखे पाउडर को आपको निकाल लेना है और इसको आप एक से दो महीने के लिए स्टोर भी कर सकती हैं। तो अब इस पाउडर को अब आपको मछली में लगाना है। तो उसके पहले इस पाउडर में आप थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर दीजिएगा, जिससे इसमें अच्छे से कलर आ जाएगा। अब उसके बाद में आपको अपने हिसाब से जितना आपको ये मसाला इसमें लगाना है Fish fry करने के लिए, तो इसको आप दो से तीन चम्मच मैंने डाला है। अब इसके बाद में मैंने छोटे चम्मच से एक से दो चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट डाला है और, और एक से दो चम्मच ही इसमें आपको लहसुन का भी पेस्ट डालना है। और लहसुन के पेस्ट के बाद में अब आपको इसमें अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक ऐड करना है। नमक ऐड करने के बाद में फिर आपको इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करना है और हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद में दो से तीन चम्मच इसमें आप नींबू का रस भी ऐड कर दीजिएगा। और जब नींबू का रस ऐड हो जाए तो फिर दो से तीन चम्मच इसमें आप बेसन मिला दीजिएगा और बेसन मिलाने के बाद में थोड़ा सा आप इसमें कॉर्नफ्लोर मिला दीजिएगा, जिससे ये मछली एकदम करारी बनेगी। तो अब इसको आप अच्छे से मसल मसल के पूरा मसाला इसमें मछलियों में आपको अच्छे से लगाना है। तो जितना अच्छे से ये मछली में मसाला लगेगा उतनी ही टेस्टी ये Fish fry बनके तैयार होगी। तो मैंने इन फिश में कट के भी निशान लगा लिए थे। तो आपको अंदर की तरफ भी इसका मसाला भरना है और जितने कट के निशान हैं उसमें भी आपको अच्छे से रगड़ रगड़ कर अंदर तक पूरा मसाला इसमें ऐड करना है। तो जितने अच्छे से इसमें मसाला लगेगा उतनी अच्छी Fish fry होगी। अब इसको मसाला ऐड करने के बाद में फिर आपको इसे कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको ढक के रख देना है, ताकि इसका जो मसाला है वो अंदर तक मैश हो सके। अब दस से पंद्रह मिनट के बाद में मैंने पैन में ये जो फ्राई करने के लिए मैंने फ़िश रखी थी उसको अब इस पैन में आपको डालना है। तो पहले ऑयल को आप एकदम तेज़ कर लीजिएगा, फिर उसके बाद में मीडियम कर लीजिएगा। अब इसमें आपको बारी बारी मैंने फ़िश इसमें ऐड कर दी है। अब ये देखिए, अब अच्छे से ये फिर थोड़ा सा फ्लेम तेज़ कर दीजिएगा और इसको अच्छे से ये फ्राई होने दीजिएगा। तो ये देखिए, ये दो तीन मिनट में ही अच्छे से फ्राई हो गई है। तो अब इसको आपको पलटना है। तो अब जब ये अच्छे से पलट जाए तो इसको बारी बारी करके आप ना आहिस्ते से इसको पलटिएगा और फिर इसको भी दूसरी तरफ से भी वैसे ही आपको फ्राई करनी है। तो ये देखिए अब ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो ये बहुत ही क्रंची Fish fry होती है। तो इसको आप लोग भी एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये घर के देसी मसालों से ही ये तैयार की जाती है। तो ये देखिए अब आपकी ये Fish fry बनकर रेडी हो चुकी है। तो ये बहुत ही एक टेस्टी डिश है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।